में अब तक दर्ज हुए दो सौ इक्यानवे मामले। धर्मांतरण कानून में 507 से ज्यादा गिरफ्तारी हो चुकी है अब तक। 150 मामलों में पीड़ितों ने कबूली धर्म बदलवाने की बात। नाबालिगों के धर्मांतरण मामले में उनसठ मामले दर्ज हुए अब तक। और बरेली में अब तक देखिए दर्ज हुए सबसे अधिक मामले। यूपी में हो चुका है धर्मांतरण रैकेट का खुलासा। दिव्यांग बच्चों का कराते थे धर्मांतरण। 27 नवंबर 2020 से यूपी में लागू है धर्मांतरण कानून, गैर कानूनी धार्मिक रूपांतरण निषेध कानून। और दोषी पाए जाने पर यहां पर देखिए 10 साल की सजा का प्रावधान हुआ है। जुर्माने की राशि पंद्रह हजार से लेकर पचास हजार तक की गई है। तो सख्त नियम है धर्मांतरण के कानून को लेकर। यहां पर एक तरफ आपको सजा जो है वो 10 साल की, उसके बाद यहां पर आपको 15 से पचास हजार तक की जुर्माना राशि भी देनी होगी। और सतीश हमारे सहयोगी जुड़े हैं इसी खबर पर और ज्यादा जानकारी के साथ। सतीश देखिए, एक अच्छी कोशिश यूपी सरकार की रही है कि धर्मांतरण के मामलों को कंट्रोल किया जाए, जुर्माने की राशि को बढ़ाया गया, इसके साथ सजा का भी प्रावधान। अभी आगे और ऐसे कई रिकॉर्ड होंगे जिसमें कई गिरफ्तारियां होंगी।
बिल्कुल, धर्मांतरण को लेकर जिस तरह से योगी सरकार सख्त है, 2020 में कानून को पारित किया गया, तब से अगर आप देखें कि अपडेट देखिए 500 से अधिक लोगों की गिरफ्तारी की गई है। सबसे ज्यादा हालांकि जो केस आए हैं बरेली डिस्ट्रिक्ट में बताया जा रहा है उनसठ केस जो सामने आए मतलब धर्मांतरण को लेकर, तो इसको लेकर सख्ती देखी जा रही है। आप देखिए कि लंबे समय से धर्मांतरण को लेकर अलग अलग समुदाय के लोग प्रेशर देकर लोगों को धर्म परिवर्तन कर रहे थे। खासकर निचले पदान के लोगों की बात करें तो एक तरह आर्थिक रूप से मजबूत जो नहीं है उनको किसी किसी ने पैसे देकर बगला फुसलाकर उनको धर्म परिवर्तन की बात की जा रही थी। तो इसको लेकर देखिए नाबालिग में कहीं ना कहीं ज्यादा केसेस सामने आ रहे थे। शादी विवाह में भी आप देखें कि किस तरह से धर्म को परिवर्तन करके दबाव डाला जाता, फिर उसके बाद उनका उत्पीड़न किया जाता। तो ऐसे लेकर योगी सरकार सख्त रवैया अपनाया है, जिसको लेकर कानून और मजबूत कर दिया गया। इसमें बताया गया है कि दस साल से अधिक सजा है उसमें और तकरीबन तकरीबन पचास हजार के आसपास उसके जुर्माने के, के लिए भी किया जा रहा है। इसको लेकर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में भी एक अभियान चलाया जा रहा है। इसको लेकर अगर किसी तरह के भी इस तरह के का, कानून के दायरे में कोई भी ऐसे जानकारी मिलती है तो उस पर सख्त एक्शन लिया जा रहा है। ये लगातार आने वाले समय में भी कार्रवाई की जाएगी।
ठीक है सतीश, देखिए कानून बना है, कानून के तहत यहाँ पर सजा भी लोगों को होगी, लेकिन इसके साथ अगर हम आंकड़ा देखें इस तरीके के मामलों का धर्मांतरण के सामने आने का, तो अभी तक ऐसे कौन कौन से जिले हैं जहां पर सबसे ज्यादा ऐसे केसेस हुए हैं?
जी देखिए, इसमें सबसे ज्यादा है जो बरेली में उनसठ के मामले सामने आए। इसके अलावा गाजियाबाद में आप देखें कि पंद्रह से अट्ठारह गाजियाबाद क्षेत्र में आए आए। पूर्वांचल क्षेत्र में की बात किया जाए, खासकर एक तरह से गाजीपुर क्षेत्र और बनारस के क्षेत्र में, तो वहां पर भी केसेस मामले सामने आए। तो इसको लेकर 2020 से अभी दो साल हुए इस पर एक्शन लेने के लिए जिस तरह से योगी सरकार सख्ती पेश की, आने वाले समय में और भी इस पर कार्रवाई हो, हो सकती है। लेकिन कहीं ना कहीं इसके मामले भी अब धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से एक्शन योगी सरकार द्वारा लिया जा रहा है तो उस पर लोगों के अंदर पाबंदियां भी देखी जा रही है कि प्रेशर नहीं, किसी पर भी दबाव डालाकर धर्मांतरण को कबूला के तौर पर भी अभी नहीं, नहीं देखा जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी बड़ी संख्या है जो लोगों के सामने आ रही है।
जी
कुछ ऐसी चीजें हैं जो सामने नहीं आ पा रही, अंदर अंदर चीजें जो उत्पीड़न का मामला ज्यादा सामने आ जाता है तो उस पर लेकर एक्शन लिया जाता है और वो पर्दाफाश होता है। जी।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सतीश तमाम जानकारियों के लिए। देखिए, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने रामपुर और मैनपुरी उपचुनाव में जीत का दावा करते हुए समाजवादी पार्टी पर हमला बोला। इसके साथ ही डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने धर्मांतरण पर भी बोलते हुए कहा कि गलत।